हेलो फ्रेंड्स, क्या आप गैस कर सकते हो कि मैं अपनी किचन में क्या पका रही हूँ आज? क्या टमाटर? नहीं, टमाटर नहीं पका रही। आज मैं पकाने जाने वाली हूँ भरवा बैंगन, मसालेदार, चटपटे, तीखे, और जिसे आप खाओगे तो आपका बार बार खाने का मन करेगा। तो चलिए बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम कढ़ाई गैस पर चढ़ाएंगे और उसमें डालेंगे सरसों का तेल, और सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद 1 पिंच Hing डालेंगे और हाफ टेबल स्पून हम डालेंगे जीरा, और उसे भुन जाने के बाद जीरे को फिर हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, और इसे अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। और जब ये अच्छे से भून जाएगा तब हम इसमें डालेंगे अदरक कसा हुआ। आप चाहे तो अदरक हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं, और आप यदि प्याज और लहसुन खाते हो तो वो भी डाल सकते हो। यहाँ मैं विदाउट प्याज लहसुन के बना रही हूँ। और इसमें हरी मिर्च भी मैंने डाल दी है, और अदरक हरी मिर्च को भूनने के बाद अच्छे से फिर इसमें मैंने डाला है सौंफ और टेस्ट के according नमक, और फिर इसे अच्छे से इस मसाले को भी भून लेंगे चलाते हुए। अब जब ये हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है, अब इसमें डालेंगे दो बड़े टमाटर चॉप करके, और इन टमाटरों को थोड़ा चलाएंगे और फिर बिल्कुल गैस के लो फ्लेम करके इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि टमाटर अच्छे से पक जाए इसमें। और जब तक हमारे टमाटर पक रहे हैं तब तक हम ये बैंगन लेते हैं। ये छोटे-छोटे और फ्रेश बैंगन हैं, काफ़ी अच्छे हैं। इनके डंठलों के नीचे ये जो होते हैं इन्हें काट देंगे हम, और काटने के बाद फिर हम इनके फोर पीसेस करेंगे बैंगन के। हमें डंठल से अलग नहीं करना है बैंगन, डंठल में ही फोर पीस करना है, डंठल से जुड़े ही रहने देना है बैंगन को, और फिर उसे देखना है कि अंदर से ख़राब तो नहीं है। ये ऐसे हमने सारे बैंगनों के पीसेस कर लिए हैं और यहाँ हमारे टमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे टमाटर को, और इसमें हम लाल मिर्च पाउडर, अमचूर पाउडर और Garam Masala डाल देंगे। अगर हम अमचूर पाउडर पहले डालते तो टमाटर अच्छे से गल नहीं पाते, इसलिए हम अमचूर पाउडर बाद में ही डालेंगे। और इसे अच्छे से चलाने के बाद थोड़ा ठंडा होने देंगे मसाले को। अब ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है अच्छे से। अब हम बैंगनों में इस तरह से चम्मच की सहायता से ये थोड़ा-थोड़ा करके मसाला इसमें भर देंगे। जब तक ये मसाले मैं भर रही हूँ तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए, जिससे कि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे आती रहेंगी और आप मेरी नई-नई वीडियोस देख पाओगे। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपके यहाँ भरमा बैंगन किस प्रकार से बनाते हैं और आप मेरी वीडियोस कहाँ कहाँ से देख रहे हो।
अब ये हमारे सारे बैंगन भर चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, वही कढ़ाई फिर से लेंगे और उसमें सरसों का तेल थोड़ा सा और डालेंगे और एक एक करके सारे भरे हुए बैंगन इसमें डाल देंगे और फिर प्लेट से अच्छे से ढक के बिल्कुल गैस की लो फ्लेम करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इन्हें हम एक साइड से पलट देंगे। ऐसे हमने पलटे हैं, ऐसे ही आप सारे बैंगनों को एक एक करके पलटते जाइए। ये हमारे अच्छे से पलट चुके हैं। अब हम इन्हें फिर से दो से तीन मिनट के लिए ढक के रख देंगे गैस की लो फ्लेम पर ही। अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं। ये देखिए बैंगन हमारे अच्छे से पक चुके हैं और ऑयल छोड़ चुके हैं। अब ये खाने के लिए रेडी हैं। आप इसे बच्चों के lunchbox में भी रख सकते हो, इसे dinner में भी खा सकते हो, lunch में भी खा सकते हो। और मेरी वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अच्छे-अच्छे कमेंट्स मुझे ज़रूर करना।